हाई फ्रेंज इहाँ पर मैं एक बैग लेकर बाइटी हूँ जिसमें पंजाब की मिट्टी foreign clay कुछ clay pot clay pot smoky non smoky किसी में भी हो सकता है और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा slate item रखा है यह black and white में मैंने लखा है natural stones white बहुत ही soft and earthy होता है और friends एक बात मैं आप लोगों के साथ share करना चाहती हूँ कि यह जो हम sale करते है हम हर बक्त बोल देते हैं कि यह आपके लिए यह non edible item है ठीक है और किसी भी बच्चे को हम लोग sale नहीं करते जितना हमें जानकाडी लेना होता है हम लोग ले लेते हैं कि जैसे आप कहा कितना उमर है ऐसा कुछ किसी पर अगर doubt हुआ तो मैं यह सवाल करती हूँ उसके बाद मैं गाली भी खाती हूँ कि आप sale करने के लिए बैते हैं इतना जानकाडी क्या जरूरा थे यह सब फिर भी मैं बता दू हम सब लोगों को sale नहीं करते हैं नए कस्टमर तो हम लेना ही बंद कर रहे हैं कर दिया है और लोगी फिर भी सुबह से एक ही नंबर से मुझे बार बार धंकिया आ रहा है इनके मम्मी के लिए तो मेरी और वो उसके साथ यह भी बोल रहे है कि सभी 1000 लोग आपके एगेंस्ट है मुझे किसी से दोस्ती करने की भी जोरूरत नहीं है दुष्मनी की भी जुरूरत नहीं है कि दोस्ती दुष्मनी जो भी आप करे इसके लिए आपको टाइम चाहिए मेरे पास इतना टाइम नहीं है तो मैं कहीं पर भी नहीं करती हूं कि यह एडिबल आइटेम है आप लोग खाईए लीजी ऐसा कुद भी मेरे पास जो आइटेम है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ आप लोगों का अच्छा लगता है यहाँ पे है फॉरेंड क्ले और पंजाब की नित्ती चाड़ो आइटेम हो इसके साथ अगर आप चाहे तो नाकुमाट का सैंपेर ले सकते हैं तो नाकुमाट इसमें हमने स्किप कर दिया है और रोस्टेड मुलतानी अभी नहीं है बहुत ही कम स्टॉक में है जो नॉर्मल नहीं होगा तो आपको वो भी मिल सकता है और यह है हमारा एक केजी का पार्सल यह आपको 260 डुपीज में मिलेगा क्ले पॉट इसमें बबल सोंगे क्ले पॉट में मैंने हर लगभग छोटे छोटे आइटीम ही दिया है बड़े आइटेम नहीं दे रहा है क्योंकि बड़े मुलते रहता है ताइनी ग्लास भाथ दिखाया है तो मिलेगा सुधाई है यह ग्लास है कोलकता लएपोट है पेवे पॉट है बॉली पोट है कोई भी आइटेम खतम होते है प्सट व Самोल हो ठाइक बहुत है तो यह पार्षट आपको दून सिक्स्टी में मिलेगा आज फ्रेंज क्लेपट ब्रबल्स होंगे मेरी तबियत बहुत ज़्याद सही नहीं है बहुत थकान है कि बहुत सारा औरर है उसको पार्सल पैकिंग में बहुत टाइम राख को ज़दना पड़ता है तो इसलिए प्रेंज में पोड़ा क्या बुलूट तो मेरा क्लेपट का निव स्टॉक आज आने वाला है जोकिन आते आते शाम हो जाएगा तो इसका वीडियो आपको कल मिलेगा तो 260 में अगर किसी को ये पार्सल चाहिए तो प्लीज फोटो भेज के ओडर कर सकते हैं और कोलकाता क्लेपट का जो ब्रोकेन का मैंने वीडियो डाला था 2,270 वो ओडर और नहीं ले पाएंगे क्योंकि उसका अल्रेडी ओडर बुख हो चुका है जितना स्टॉक था 2,5 के जी का और 2,2 के जी करके 12 के जी ओडर अल्रेडी हो चुका है तो उसका ओडर और नहीं ले पाएंगे तो कोई भी ओडर मत दीजेगा उसका